चलिए दोस्तों, आपको मैं सिखाता हूँ वॉल के बारे में। जैसे कि DIRECTIONAL CONTROL VALVE होता है आपका, इस प्रकार से आपका वाल्व होता है, आप देख सकते हो यहाँ पर आपका वॉल दिख रहा है। अब वॉल को थोड़ा सा पास लेके आएंगे आप कैमरे को, तो यहाँ पे देखेंगे कि इसमें जो है एक डायग्राम बना हुआ होता है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है वॉल के इस डायग्राम को पढ़ना। अगर आप इस डायग्राम को पढ़ना सीख गए तो दुनिया का कोई भी वाल हो आप समझ जाओगे कि ये काम कैसे कर रहा है। तो इस डायरेक्ट इस डायग्राम में कई चीज़ें हैं, जैसे ए बी पी टी ऐसे करके चीज़ें लिखी हुई हैं, तो हम इसको डिटेल में जानेंगे। उसके साथ आप वॉल पे यहाँ पे देखेंगे तो इस पर्टिकुलर जगह पे आपका सोलेनॉइड कॉइल लगाई जाएगी। सोलेनॉइड कॉइल जो है 24 वोल्ट डीसी करंट इसमें दिया जाता है, तो उसके लिए। और यहाँ इसके अंदर क्या है, स्पूल है आपके, और पीछे आपको दिखा देता हूँ मैं। अगर आप इस पर्टिकुलर जगह को खोलते हैं और इसमें ध्यान से अगर देखते हैं तो आपको दिखेगा ये दोनों पॉइंट्स, जो कि एक इस हिस्से में स्पूल है, एक इस हिस्से में स्पूल है, तो इसके अंदर आपको स्पूल दिखाई देगा। मैं थोड़ा सा लाइटिंग करता हूं ताकि आपको समझ में आए और आप उस स्पूल को देख सकें। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको दिख रहा है इस पोर्शन में और इस पोर्शन में क्या है, इसके अंदर आपको दिख रहा है एक रॉड जैसी है, उसी को हम कहते हैं स्पूल। स्पूल क्या होता है ये मैं एनिमेशन में आपको पिछली वीडियो में दिखाया। अब यहाँ पे आप समझोगे कि इसमें क्या होता है, एक तरफ ऑयल जाता है तो उसके अलग-अलग रास्ते होते हैं। जैसे कि आप इस साइड करंट को प्रोड्यूस करोगे 24 वोल्ट डीसी, तो स्पूल जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक करंट के कारण पीछे आएगा, इ-, इस तरफ को खींच लेगा, तो ये जगह भी खाली हो जाएगी, तो ये डायरेक्शन खुल जाएगा आपके वॉल का। तो इस प्रकार आपका काम करेगा। अब आप सोचोगे इसमें देखिए अलग-अलग लिखा होगा, पी मतलब होता है प्रेशर, तो ये दिखाया गया कि प्रेशर पोर्ट की तरफ इसको ऐसे हम लगाएंगे जिधर पी नीचे साइड है। तो अब जो है इसको हम डिटेल में समझेंगे, इसके डायग्राम को समझेंगे। पहले इसका हम एक डायग्राम बनाते इसी वॉल को देखते हुए कि ये वॉल को ही समझना है हमें, तो इसका डायग्राम हमें बनाना पड़ेगा। सबसे पहले देखिए क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। तो यहाँ पे हम शुरुआत करते हैं इस डायग्राम को बनाना। सबसे पहले हमने एक बॉक्स बनाया जैसा कि इसमें दिया गया है, ये एक हमने बॉक्स बनाया। अब बॉक्स में इसमें तीन भाग हैं, एक, एक, दो, तीन। कितने भाग हैं इसमें? तीन पॉइंट्स में इसको बांटा गया है। यहाँ पर आपका कॉइल लगा है, ठीक है, कॉइल स्पूल वगैरह यहाँ पे है। यहाँ पे आप 24 वोल्ट डीसी करंट प्रोड्यूस करते हो। कितना करते हो? 24 वोल्ट डीसी करंट। अब इसमें अलग-अलग पोर्ट दिए जाते हैं, जैसे कि देखिएगा ये पी, टी, ए, बी।